जिला सिरमौर में पांच विधानसभा क्षेत्र है, जिनमें से सुखराम चौधरी पांवटा साहिब से विधायक है और मौजूदा सरकार में मंत्री भी हैं। डॉक्टर राजीव बिंदल नाहन से विधायक है, पूर्व में भाजपा के अध्यक्ष भी रहे हैं और पूर्व धूमल सरकार में मंत्री भी रहे हैं। विनय शर्मा रेणुका से विधायक है, कांग्रेस पार्टी के नेता है। हर्षवर्धन चौहान शिलाई से विधायक है, वरिष्ठ नेता कांग्रेस पार्टी के हिमाचल प्रदेश में है और रीना कश्यप पच्छाद से विधायक है। उपचुनाव में जीतकर विधानसभा में पहुंचे हैं। इस तरह से अगर हम सिरमौर जिला की बात करें तो पांच विधानसभा क्षेत्रों में से दो पर कांग्रेस पार्टी का कब्जा है। यहां पर अब चर्चा ये है कि आने वाले विधानसभा चुनावों में क्या स्थिति हिमाचल प्रदेश में सिरमौर जिला में राजनीतिक दलों की रहने वाली है। अगर हम मौजूदा परिदृश्य में स्थिति का आंकलन करें तो कहीं ना कहीं यहां पर भाजपा के लिए मुश्किल समय नजर आ रहा है। सुखराम चौधरी यहां से भाजपा के विधायक है और पांवटा साहिब की अगर हम बात करें तो किरनेश जंग जो कि पूर्व विधायक यहां से हैं, कांग्रेस पार्टी से टिकट के दावेदार हैं, लेकिन उसी के साथ मनीष ठाकुर भी एक यूथ कांग्रेस का बड़ा नाम निकल कर आ रहा है, जो कि कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी के लिए बेहतर स्थिति में नजर आ रही हैं। वहीं अगर हम भाजपा की यहां पर बात करें तो मनीष तोमर यहां पर सुखराम चौधरी को सीधी टिकट के लिए चुनौती दे रहे हैं। इतना ही नहीं, रोशन शास्त्री और मनमोहन शर्मा दो अन्य नाम हैं जो यहां पर भाजपा से टिकट की दावेदारी लगातार कर रहे हैं। ऐसे में यहां पर ना सिर्फ सुखराम चौधरी के लिए राह आसान होगी, बल्कि कांग्रेस पार्टी में भी तपेंद्र सैनी, अमरिंदर सिंह नौटी जैसे नाम भी चर्चा में हैं, जो पार्टी से टिकट लगातार मांग रहे हैं। लेकिन अगर यहां पर राजनीतिक समीकरण देखें तो कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी मौजूदा परिदृश्य में पांवटा साहिब में भाजपा को कड़ी टक्कर देती नजर आ रही है। इसी तरह दूसरा बड़ा विधानसभा क्षेत्र सिरमौर जिला का नाहन है और यहां से सबसे बड़ा नाम डॉक्टर राजीव बिंदल जो कि भाजपा के विधायक यहां से हैं, उनका आता है। सोलंकी यहां से लगातार कांग्रेस पार्टी से टिकट की दावेदारी भी कर रहे हैं और जनता के साथ उनका जुड़ाव भी लगातार बना हुआ है। घर घर जाकर लगातार वे दस्तक दे रहे हैं। डॉक्टर राजीव बिंदल के लिए मुश्किल ये है कि यहाँ पर एक तो बाहर का होने का नारा भी उनको लेकर चलने लगा है और इसी के साथ जयराम सरकार के साथ उनका गणित जो लोगों को समझ नहीं आ रहा वो भी डॉक्टर राजीव बिंदल के लिए समस्या पैदा कर सकता है। तीसरी विधानसभा जो कि महत्वपूर्ण यहाँ पर है वो शिलाई विधानसभा है।
यहां पर भाजपा की तरफ से बलदेव तोमर लगातार टिकट की दावेदारी में है। वहीं अगर कांग्रेस की बात करें तो शिलाई कांग्रेस पार्टी का एक मजबूत गढ़ है, क्योंकि हर्षवर्धन चौहान यहां पर विधायक भी हैं और कांग्रेस पार्टी में उनका बड़ा रुतबा कहीं ना कहीं उनकी मजबूती को भी पुख्ता करता नजर आ रहा है। चौथा विधानसभा क्षेत्र यहाँ पर रेणुका का है, जहां पर विनय कांग्रेस पार्टी के विधायक है, लगातार यहां से जीत रहे हैं और इनको भाजपा की आपसी गुटबाजी का सीधा सीधा यहां पर लाभ मिलता है, जो इस बार भी कहीं ना कहीं जरूर देखने को मिलेगा, क्योंकि बलबीर और हृदय राम दोनों एक बार फिर से अपने अपने तरीके से चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि रेणुका विधानसभा क्षेत्र में हालांकि अगर भाजपा एकजुट होकर चुनाव प्रचार में जाती है या किसी नए चेहरे को आगे लेकर आते हैं तो समीकरण कांग्रेस के लिए मुश्किल हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल जो स्थिति यहां पर बनी हुई है उसमें कहीं ना कहीं विनय अधिक कंफर्टेबल जोन में नजर आ रहे हैं। पच्छाद विधानसभा क्षेत्र राजनीतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण इसीलिए है क्योंकि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष सुरेश कश्यप का ये विधानसभा क्षेत्र है और जब उन्हें लोकसभा के टिकट के लिए चुना गया था और वे जीतकर लोकसभा पहुंचे तो यहाँ पर उपचुनाव हुआ और उस उपचुनाव के लिए पच्छाद से रीना कश्यप को मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर के कोटे से टिकट मिला। रीना कश्यप चुनाव भी जीत गई और विधानसभा में भी पहुंच गई, लेकिन अब यहां परिस्थितियां भाजपा के लिए इतनी बेहतर नजर नहीं आ रही, क्योंकि भाजपा से ही एक बड़ा चेहरा दयाल प्यारी अब कांग्रेस पार्टी में शामिल हो चुकी है और कांग्रेस पार्टी में उन्हें पूरा महत्व दिया जा रहा है। ऐसी स्थिति में अगर गंगूराम मुसाफिर, जो कि अब एक पुराना नाम कांग्रेस पार्टी का हो चुका है और लगातार चुनाव भी हार रहे हैं, ऐसी स्थिति में अब कहीं ना कहीं दयाल प्यारी को कांग्रेस पार्टी का टिकट यहां पर मिलना लगभग तय माना जा रहा है, जिसका लगातार गंगूराम मुसाफिर विरोध भी कर रहे हैं। इस तरह से अगर हम सिरमौर जिला के राजनीतिक परिदृश्य को देखें तो कहीं ना कहीं यहां पर इस बार भाजपा के लिए मुश्किल हो सकती है और मौजूदा स्थिति में तीन विधायक यहां से भाजपा के हैं और दो विधायक यहां से कांग्रेस पार्टी के हैं, लेकिन उपचुनाव के बाद जिस तरह से माहौल पूरे प्रदेश में बदला है, उस माहौल को देखते हुए भाजपा में आपस की गुटबाजी को देखते हुए कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि कांग्रेस पार्टी अगर एकजुटता के साथ चुनाव प्रचार में जाएगी तो भाजपा के लिए यहाँ पर बड़ी मुश्किल एक या दो विधानसभा क्षेत्रों में नहीं बल्कि सभी पांच की पांच विधानसभाओं में पैदा हो सकती है।